बिहार के मधेपुरा में कोसी का कोप अब दैश्यत का दूसरा नाम बन चुका है न तो सरकारी इमारतें सुरक्षित हैं नहीं गाउंवाले किसानों का हाल तो पूछिये मत हजारों एकरधान की फसल सहलाप की भीट चड़ चुकी है इस छोर से उस छोर तक पानी ही पानी दिखाई दे रहा है जितने बाढ़ पीड़ित हैं उससे कई गुना हैं पीड़ा क्योंकि सुधी लेने वाला कोई नहीं है सहारा सरकार का होना चाहिए लिकिन सैलाब संकट से घिरे इन लोगों का एक ही सहारा है उपर वाला कमर तक पानी में निकलना मजबूरी है और ये हाल छे पंचायतों का है बाग से तो जितना दान लगा था इसाब सारे किसान का जो खर्चवा ये तो बिड़वाद हो ही गया और ये फुलोत के रखवा में जितना भी ये करा है ये सारा नश्ट हो गया उसके लिए यहां से फुलोत मुख्या ले जाने के लिए कोई मुख्य कार ये नहीं है और कोई अवागमन अबगत भी नहीं करा गया है जैपुर के कल्यान जी इलाके में एक तीन मंजिला मकान कुछ यू मिट्टी में मिल गया आप सोच रहे हूंगे कि न तो बारिश हो रही है और नहीं इलाके में सैलाब संकट के लक्षन दिख रहे है तो फिर मकान के यू जमीन दोज हो जाने का फ्लड अटैक से क्या रिष्टा है रिष्टा है क्योंकि बारिश की वज़य से ही ये तीन मंजिला मकान इतना कमजोर हो चुका था कि इसमें रहने का मतलब मौत के साए में जीना था इसलिए समय रहते नगर निगम ने आक्शन लिया घर में रह रहे लोगों को सलामत बाहर निकाला और फिर घर को इस तरह से गिराया कि अगल बगल की बिल्डिंग को जरा भी नुकसान नहीं पहुँचा 15 अगस्त का दिन स्कूली चात्रों के लिए और भी स्पेशल होता है उस दिन उनका जोश भी हाई होता है और स्कूलों में कई तरह के रंगारंग कारेक्रमों के लिए वो तैयारियां भी जम कर करते हैं अगर स्कूल ही बाढ़ से घिरा हो तो फिर वहां प्रोग्राम नहीं रेस्क्यू ऑपरेशन चुरू हो जाता है तस्वीर राजस्थान के बारांग की है इन शात्रों के अलावा पुलिस को कई गाम वालों का भी रेस्क्यू करना पड़ा दिन हो या रात पुलिस टीम जगे जगे प्रान रक्षक बनकर रेस्क्यू ऑपरेशन चला रही है अ कोुआ को कि अ